नमस्कार दोस्तों स्वागल है आपका आज के स्वीडियो में दोस्तों आज ये असे असे भी जानते हैं कि सेन डैको आओ करते हैं कि युले सेशन जिस्में ईपब फस जुड़े सवालो के जवब मैं आपको वीडियो के माद्डन से देता हूं वीडियो में आगे बड़े इससे पहले मैं आपको बता दू कि अगर PFO से जुड़े आपको कोई सवाल है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं या EPFO से जुड़े आपको कोई प्राबलम है जिसका सॉलिशन आप मुझे चाहते हैं सवाल का जवाब देने से पहले तो मैं आपको यह बता देता हूं कि फॉरा पैसा निकालने के लिए आपको फॉरा पैसा निकालने के लिए आपको फॉर्म पैसा निकालने के लिए और पैसा निकालने के लिए और पैसा निकालने के लिए तो इन दोनों फॉर्म को आपको अलग-अलग समिट करना है यानि कि पहले आपको फॉर्म 90 गुट करना है। उसके बाद में आपको form 10 से submit करना है। इस सवाल का जवाब भी यही है जैसा कि मैंने आपको बताया कि जब इन दोनों form को हमें अलग-अलग संमिट करना होते तो यह दोनों form अलग-अलग ही सैटल होंगे यहने कि form 19 अलग सैटल होगा और form 10 से अलग सैटर्ड होगा इसी के साथ में मैं आपको एक जानकारी और दे जता हूं कि इन दोनों फॉर्म के जरिये जो हम पैसा निकालना चाहरे हैं वह पैसा भी अलग अलग हमारे बैंक अगला सवाल है कि जो प्रोसस में पूरी तरह से अफलाइन प्रोसस में करेक्शन होने में थोड़ा समय लगता है अब कितना समय लगेगा यह कोई फिक्स नहीं है लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि जमा करने के दो महिने के बाद भी आपके PF account में correction ना हो, लेकिन अगर ऐसा हो रहा है या फिर ऐसा हुआ है, कि आपने joint declaration form को अपने PF office में जमा किया है, और एक महीने से जादा हो चुका है, या फिर दो महीने हो चुके हैं, और आपके PF account में जो correction आप करवाना चाहते थे, वो correction नगर नहीं हुआ है, तो आप करें और अपने PF office में यह पूछे, कि मैंने इस तारीक को joint declaration form को जमा किया था, लेकिन अभी तक भी मेरे PF account में correction नहीं हुआ है, तो correction क्यों नहीं हुआ है, क्या कारणे और कितने दिन लगेंगे PF account में correction होने में, यह सारे सवाल आपको आपके PF office में ही पूछना है, इसके लि आपको एक बात बता दू कि PF office में बात करने के लिए, आपको PF office तक जाने की कते ही जरूत नहीं है, PF office में बात करने के और भी कई सारे तरीके हैं, अगर आप उन्हीं जानना चाहते हैं, तो इसके लिए मैंने complete video बना दिया है, उस video का link आपको high button पर मिल जाएगा, वीडियो कि ये comment में लिख रहा है कि इन्हें 5 दिन हो गए है, PF claim submit किया हुए, तो जैसा कि मैंने बता है कि PF claim settle होने में समय लगता है, कम से कम एक हफ़ते का समय तो लगता ही है, PF claim settle होने में, वैसे EPFO का कहना है कि normally 20 दिन लगते है claim settle होने में, तो claim submit करने के 5 दिन के बाद अगर आप नहीं हुआ है और PF का पैसा नहीं आया है, तो 5 दिन के अंदर तो कोई claim settle नहीं होगा, टाइम तो लगेगा, तो जब भी आप अपना PF claim submit करें, तो कम से कम एक हफ़ते का समय तो मान करी चलिए, हो सकता है कि एक हफ़ते के अंदर अंदर ही आपका PF claim settle हो जाए, या फिर एक ह पॉल्यर के द्वारा अधार कार्ड लिंक करवाया जाए, तो PF account में आधार कार्ड लिंक तुरंस होगा, या फिर टाइम लगेगा, तो इस सवाल का जवाब ये है कि आपका employer आपके PF account में आधार कार्ड को लिंक नहीं कर सकता है, हाँ अपने employer की help ले सकते हैं, या फिर करना होगा अब जॉइन डिकलेशन फॉर्म को भरने में और पीएफ आफिस में जमा करने में आपका इंप्लियर आपकी हेल्प कर देगा और रही बात के आधार काड तुरंत लिंक होगा या फिर समय लगेगा तो देखे जॉइन डिकलेशन फॉर्म के जरी है अगर आप अप भी साहरे में करेक्षण करवाना चाहते है लेकिन उन में जोब करते ते वह कंपनी बंद हो चुक आंगेब नहीं और बिने पीएफ अकार्ट अपडेट लेकिन जैसा कि यह Sunday QN वीडियो है और इस वीडियो में आपको पूरी प्रोसेस नहीं बता बाऊंगा वरना यह वीडियो ज्यादा लंबा हो जाएगा तो अगर आप उस पूरी प्रोसेस को जानना चाहते हैं तो उसके लिए मैंने complete वीडियो बना दिया है उस वीडियो का ल सब्सक्राइब भी जरूर करें जोड़ी जान करें आपको इस चैनल पर मिलते रहेगी